नमस्कार किसान मित्रों, खेती किसानी यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे भारत की सबसे लोकप्रिय देसी गाय के बारे में। जी हाँ, हम लोग बात करने वाले हैं कि आप असली गिर की पहचान कैसे कर सकते हैं। अगर आप गिर नस्ल की गाय को ख़रीदने जाएंगे तो आपको उस गाय के अंदर क्या देखना है जिससे उसकी शुद्धता के बारे में आपको पूरी तरह से संतुष्टि हो जाए। एक एक अंग के बारे में, एक एक कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा, तो बने रहिए मेरे साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। गिर गाय का पहला लक्षण है उसका सिर। सिर बड़ा, उभरा हुआ और एकदम गोलाकार होता है। उसको ढाल के आकार का भी बोल सकते हैं और लगभग 90 परसेंट गिर गायों के अंदर ये बहुत उभरा हुआ रहता है। सिर बहुत बड़ा होता है। दूसरा लक्षण है गिर के कान। कान लंबे, लटकते हुए और नीचे से अंदर की ओर मुड़े हुए रहते हैं। कान बहुत लंबे होने के कारण गिर के सौंदर्य को बढ़ाते हैं। तीसरा लक्षण है गिर का रंग। गिर के रंगों के बारे में अगर बात करें तो गिर बहुत सारे रंगों में मिलती है। काला रंग, लाल रंग होता है, सफ़ेद होता है और इन सारे रंगों का मिश्रण भी कहीं-कहीं देखने को मिलता है। ज़्यादातर लाल रंग की गिर बहुत प्रचलित है। लाल और सफ़ेद रंग का मिश्रण भी कई जगह मिलता है। पूरी काली गाय गिर में बहुत रेयर है, लेकिन काली गिर भी होती है, उसको कृष्ण कपिला बोलते हैं। और दूसरी जो पूरी सफ़ेद गिर गाय होती है उसको श्वेत कपिला भी बोला जाता है। लाल में भी एक और वैरायटी होती है जो थोड़ी गोल्डन टाइप दिखती है, उसके आँखों के बाल भी गोल्डन होते हैं, उसको स्वर्ण कपिला भी बोलते हैं। चौथे लक्षण के बारे में बात करें तो वो है धाबली, जिसको इंग्लिश में ड्विलेप भी बोला जाता है, जो दाढ़ी के नीचे से लेकर आगे के पैरों के बीच तक लटकती हुई एक्स्ट्रा चमड़ी होती है, उसको गुजरात में धाबली या गोदड़ी भी बोलते हैं। और उसके बारे में साइंटिफिक बात यह है कि उसके होने का रीज़न यह है कि गिर गाय जो है वह गर्म प्रदेश का जानवर है और कुदरत ने इसको यह स्पेशल फीचर दिया है कि इससे वह अपनी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन कर सके, इसलिए वो हवा में झूलती रहती है और दिखने में भी बहुत अच्छी लगती है।
पांचवा गिर का लक्षण है उसका हम्प, जो कि शरीर के ऊपर उभरा हुआ होता है। लगभग सभी इंडियन ब्रीड्स में आपको हम्प देखने को मिलेगा, लेकिन गिर में यह खुंद या हम्प बहुत बड़ा रहता है। जैसा कि आपको बताया, गिर ड्राई प्रदेश का जानवर है, जहाँ 12 महीने कंसिस्टेंटली चारा या अच्छा खाना, हरा चारा मिलना मुश्किल है। गिर जंगल में बारिश के टाइम अच्छा खाना मिलता है और गर्मियों के टाइम बहुत कम खाना मिलता है। इसलिए कुदरत ने गिर गाय को यह स्पेशल फीचर दिया है। इस हम्प या खुंद में गाय फैट डिपॉजिट करती है और जब उसको कम खाना मिलता है तब वह उस फैट को यूज़ करती है। इसलिए गिर गायों में यह हम्प काफ़ी बड़ा होता है और किसी किसी गाय में दोनों में से एक साइड मुड़ा हुआ भी रहता है। छठा गिर का महत्वपूर्ण लक्षण है उसके सींग। सींग जो रहते हैं वो इसके लुक में चार चाँद लगाते हैं। गिर गाय वैसे दिखने में बहुत अच्छी दिखती है और सींग से उसका दिखाव और भी अच्छा आता है। गिर गाय के सींग कान की जड़ों को दबाकर निकलते हैं और पहले साइड की ओर जाते हुए बाद में पीछे की ओर और उसके बाद ऊपर की ओर जाते हैं। 80 परसेंट गिर गायों में इसी प्रकार के सींग मिलते हैं। एक भीला प्रकार के भी सींग होते हैं, गुजराती लोग इसको भीला बोलते हैं और वो किसी भी दिशा में सीधे जाते हैं। गिर की आँखें आधी ही खुली रहती है और उसके ऊपर फैट होता है, मतलब स्किन फैटी होती है और स्किन ढीली होती है, जिससे आँखें आधी ही खुलती है। गिर की चमड़ी चमकीली होती है और ज़्यादातर गिर गायों में चमड़ी मोटी रहती है, क्योंकि चमड़ी के नीचे फैट ज़्यादा होता है और चमड़ी ढीली होती है। किसी किसी गाय की ब्रीड में आपने देखा होगा कि चमड़ी पतली और बिल्कुल टाइट होती है। गिर गायों में ऐसा नहीं होता है। गिर गाय की चमड़ी एकदम ढीली होती है और अगर आप उसको पकड़ कर खींचोगे तो बहुत सारी चमड़ी आपके हाथ में आएगी। आगे का लक्षण है गिर के थन। थन की बात करें तो थन गिर के बहुत बड़े होते हैं। यह दुधारू गायें होती है, इसलिए थन बड़े और लटकते हुए रहते हैं। और बाजू में जो थन तक खून लेके जाने वाली जो नस रहती है उसको दुग्ध शिरा भी बोला जाता है। वो बहुत ही मोटी और एकदम मुड़ी हुई ज़्यादा रहती है। पूंछ गिर की लंबी होती है। लंबी पूंछ गाय के सौंदर्य को बढ़ाती है। कुछ गायों में तो यह पूंछ ज़मीन तक को टच करती है। किसी गायों में पूंछ पतला और लंबा रहता है और किसी किसी गायों में यह जड़ से बहुत मोटा रहता है। दोनों टाइप की पूंछ गिर गाय के अच्छे लक्षण हैं। पूंछ के आखिर में गुच्छेदार घने बाल भी होते हैं।
आशा करता हूँ आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।